तो हेलो दोस्तों, आज की tech news में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। गाइज आप लोग जैसा कि जानते हैं कि साइंस बहुत ऊपर तक पहुंच गया है, वहीं पे गाइज इस डेवलपमेंट को देखकर कुछ स्कैमर्स भी बैठे हुए हैं, जहां पे काफ़ी सारे स्कैमर्स स्कैम करते हैं। बहुत कई बार ऐसा होता है कि ऑनलाइन स्कैम चलता है, ओटीपी स्कैम चलता है, या फिर आपको व्हाट्सएप से स्कैम किया जाता है गाइज। तो ये सब से आपको बच के रहना, मैं कहूँगा कि आप लोग सावधान रहें। तो गाइज आज की tech news मैं बताने वाला हूँ, जिसमें कुछ खुशखबरी है, कुछ दुख भरी भी tech news है, लेकिन आपको घबराना नहीं है गाइज। तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखिए, तभी आपको समझ में आएगा कि दुनिया में क्या-क्या हो रहा है और क्या चल रहा है। तो गाइज चलिए शुरू करते हैं आज की tech news दोस्त। तो गाइज आज की tech news में हम बताने वाले हैं कि उन लोगों के लिए खुशखबरी है जो कि पबजी के दीवाने गाइज, सॉरी गाइज पबजी नहीं बीजीएमआई, क्योंकि अब जो है ये भारत इंडिया के ही बनने वाले हैं। तो गाइज आज मैं बता रहा हूं कि बीजीएमआई जो है वो 15 जनवरी को डेट हुई थी कि ये अनबैन होने वाला है। बीजीएमआई जो बैन हो गया था 2022 में अप्रैल को, तो इस 2023 में 15 जनवरी को अनबैन होने वाला था, जिसमें आपको बता दें कि वर्जन जो था 2.4 का अपडेट भी था। तो गाइज इसको बढ़ा दिया गया है डेट को, शायद न्यूज़ मिली है कि आपका अब मार्च एंड या फिर अप्रैल फर्स्ट वीक तक आ सकती है ये एकदम अपडेट 2.4 अपडेट के साथ। और दूसरा गाइज tech news आपको बता दें कि YouTube जो है अब YouTube शॉर्ट्स वीडियो के लिए भी मोनेटाइजेशन को इनेबल कर दिया है। तो आप लोग अगर शॉर्ट वीडियो बनाते हैं, क्रिएट करते हैं, तो उसमें भी आपको एक दिया जा रहा है कि आप अपना मोनेटाइजेशन चैनल का करवा सकते हैं। जो शॉर्ट वीडियो बनाते हैं उसमें भी जैसा होता है मेंबरशिप, सुपर thanks वगैरह होता है, तो वो सब भी आप इनेबल कर सकते हैं। शॉर्ट वीडियो जिसका चैनल है, जो शॉर्ट वीडियो बनाते हैं, वो भी हम मोनेटाइजेशन इनेबल कर सकते हैं। और गाइज हम बात करने वाले हैं चैट जीपीटी की। गाइज आप लोग जानते होंगे चैट जीपीटी जो काफ़ी पॉपुलैरिटी अपने आप में बनाई हुई है। तो गाइज इसके नाम से एक अनऑफिशियल ऐप जो है जो प्ले स्टोर पे ट्रेंड कर रही है, जो कि चैट जीपीटी ऐसा कभी नहीं किया गया है। लेकिन आप अगर chat GPT same to same है, मतलब बोल रहे हैं ना डुप्लीकेट वर्जन, तो वो वर्जन प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, तो आप ऐसा कोई गलती ना करें। और गाइज Apple watch को पेटेंट इन्फ्रिंजमेंट का उल्लंघन करने के मामले में दोषी पाया गया। गाइज आपको पेमेंट इन्फ्रिंजमेंट का उल्लंघन करने पर उसे दोषी पाया गया है, जो कि अमेरिका में ऐसा हुआ था कि ऐसा कहना जा रहा है कि अगर आप इसका दोषी करार पाए जाते हैं, मतलब अभी सर्च चल रही है उस पर अगर आप दोषी पाए जाते हैं तो एप्पल को अपना वॉच बंद करना पड़ेगा। बताया गया है कि अगर आप पेटेंट इन्फ्रिंजमेंट में दोषी करार पाए जाते हैं तो आपको अपना Apple watch ban करना पड़ेगा, मतलब आपको बनाना बंद करना पड़ेगा।
और गाइज एप्पल iPhone यूजर्स के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि नए ओएस में जो अभी उसका जो अपडेट आया था गाइज iOS का, तो वो 16 का iOS का अपडेट आया था गाइज, लेकिन अब iPhone ने अपडेट में लाया जा रहा है कि iOS 16.3 अपडेट लाया जा रहा है, जिसमें आपकी सिक्योरिटी को बहुत ज़्यादा हार्ड किया गया है, बहुत, जिसमें गाइज सिक्योरिटी के साथ साथ एडवांस फीचर्स भी दिया जा रहा है। तो देखिए कब तक आता है, मैं बात करूँगा उसका भी, जब तक आ जाए तब तक मैं वेट कर लेता हूं कि कब तक आ जाता है, आप लोग भी वेट कीजिए। और गाइज अब बात करते हैं अपकमिंग लॉन्चेज की। तो गाइज आपको बता दें कि सैमसंग एस ट्वेंटी थ्री जो लॉन्च करने जा रही है गाइज, तो इसका कोई अभी डेट तय नहीं हुआ है, लेकिन आपको बता दें कि ये जो सीरीज़ है Samsung S twenty three, Samsung S twenty three plus, Samsung S S twenty three ultra जो लॉन्च होने वाला है हाल ही में, शायद फरवरी महीने में लॉन्च होने वाली है। तो इसका कुछ स्पेसिफिकेशन मेरे सामने आया जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसकी प्रोसेसर जो होगी वो Qualcomm Snapdragon eight gen two processor होगी गाइज। जहाँ पे हम लोग बात करते हैं डिस्प्ले में, तो डिस्प्ले कुछ 6.7 इंच की एमोलेड डिस्प्ले होगी, आईपीएस डिस्प्ले। और इसकी अगर बात करें बैटरी की, तो बैटरी उनचालीस सौ एम एच एक सौ बीस वाट फास्ट चार्जिंग के साथ दिया जा रहा है गाइज। अभी मतलब कुछ ज़्यादा स्पेसिफिकेशन नहीं, लेकिन थोड़ा थोड़ा है, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें भी आपका ट्रिपल सेटअप कैमरा है, जो कि प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल होगा और फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल के आ रहे हैं। तो गाइज जब तक आता है तब तक वेट करते हैं, देखते हैं कब तक आ जाता है। इसकी कोई लॉन्च डेट अभी तय नहीं है और कोई प्राइस अभी तय नहीं हुई है। और गाइज वहीं पे Motorola Edge 40 Pro guys जो कि अपकमिंग में है, ये भी आ, शायद फरवरी में आने वाली है। इसकी भी कोई प्राइस अभी तय नहीं हुई, नहीं लॉन्च डेट तय की गई, लेकिन आपको बता दें कि इसकी भी स्पेसिफिकेशन कुछ लीक हुई है। तो उसमें आपको बता दें इसकी जो प्रोसेसर है वो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन एट जेन्यून वन की प्रोसेसर गाइज आ रही है। जहां पे आप इसकी डिस्प्ले की बात करें तो 6.75 एमोलेड डिस्प्ले आ रहे हैं। वहीं पे इसमें भी ट्रिपल सेटअप कैमरा दिया जा रहा है गाइज, जो कि प्राइमरी कैमरा जो होंगे वो आपके चौंसठ मेगापिक्सल, चौंसठ मेगापिक्सल एंड बीस मेगापिक्सल को, जहाँ पे फ्रंट कैमरा जो होंगे वो 50 मेगापिक्सल के फ्रंट कैमरा आ रहे हैं। और वहीं पे अगर इसकी बैटरी की बात करें तो पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी आ रही है, साथ में 120 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ आ रहा है, जिसमें वायरलेस जो होता है वो 15 वाट के हैं गाइज, वायरलेस चार्जिंग भी काम कर रहा है। और गाइज जो कि पिछले हफ्ता IQOO NEO 7 जो लॉन्च हुआ है तो उसका सीरीज ही आ रहा है गाइज, IQOO NEO 7 SE series आ रहा है, जो अभी भी इसकी लॉन्च डेट कोई तय नहीं हुई और प्राइस नहीं तय की गई, लेकिन इसकी स्पेसिफिकेशन जो है वो आपका प्रोसेसर मिल रहा है मीडियाटेक डायमेंसिटी टेन अस्सी का गाइज इसकी प्रोसेसर आ रही है। और डिस्प्ले आ रही है आपका six point seven three AMOLED full H D display आ रही है गाइज। इसमें भी ट्रिपल रेयर कैमरा दिया जा रहा है गाइज, ट्रिपल सेटअप कैमरा है जो कि चौंसठ मेगापिक्सल के प्राइमरी कैमरा है। वहीं पे अगर फ्रंट कैमरा की बात करें तो वो सोलह मेगापिक्सल की फ्रंट कैमरा है। और गाइज इसकी बैटरी जो पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी है जिसके साथ एक सौ बीस वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट कर रही है। तो गाइज इस तरह से अपकमिंग लॉन्चेज में ये तीनों अभी टॉप पे हैं जो आ रहे हैं। और गाइज आज की tech news आज यहीं पे एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा एंड जाते जाते आपको बता दें लाइक एंड Subscribe जरूर कीजिएगा।